विश्व का सबसे छोटा पक्षी मधुमक्खी हमिंगबर्ड मेलिसुगा हेलेने है। इस छोटी पक्षी प्रजाति के बारे में कुछ जानकारी इस प्रकार है। एक, आकार और वजन। मधुमक्खी हमिंगबर्ड अविश्वसनीय रूप से छोटे होते हैं, जिनकी लंबाई केवल 2 से 2.5 इंच 5 से 6.3 सेंटीमीटर होती है, जिसमें उनकी चोंच और पूंछ भी शामिल होती है। उनका वजन सिर्फ शून्य दशमलव शून्य छः से शून्य दशमलव शून्य सात औंस वन दशमलव छः से दो ग्राम होता है। दो, निवास स्थान। मधुमक्खी हमिंगबर्ड मुख्य रूप से क्यूबा और इस्ला डे ला जुवेंटुड में पाए जाते हैं। वे जंगलों, बगीचों और तटीय क्षेत्रों सहित विभिन्न प्रकार के आवासों में निवास करते हैं, लेकिन वे विशेष रूप से बिखरी हुई झाड़ियों के साथ खुले घास के मैदानों के शौकीन हैं। तीन, शारीरिक विशेषताएं। नर मधुमक्खी हमिंगबर्ड के पंख चमकीले और रंगीन होते हैं। इसका सिर और पीठ चमकीले इंद्रधनुषी हरे रंग का है, जबकि इसका गला और छाती प्रकाश के आधार पर लाल, बैंगनी या नीले रंग को प्रतिबिंबित करता है। दूसरी ओर, मादाओं का रंग अधिक हल्का होता है, अक्सर उनकी पीठ पर हरे रंग के साथ हल्का भूरा या सफ़ेद पेट होता है। चार, आहार। मधुमक्खी हमिंगबर्ड मुख्य रूप से विभिन्न फूलों वाले पौधों से रस ग्रहण करती हैं। रस निकालने के लिए अपनी लंबी, पतली चोंच का उपयोग करती हैं। वे महत्वपूर्ण परागणक हैं, क्योंकि भोजन करते समय वे पराग को एक फूल से दूसरे फूल में स्थानांतरित करते हैं। पाँच, व्यवहार। अपने छोटे आकार के कारण मधुमक्खी हमिंगबर्ड के पंखों की धड़कन अविश्वसनीय रूप से तेज होती है, औसतन लगभग 80 धड़कन प्रति सेकंड। यह उन्हें मध्य हवा में मंडराने और फूलों के बीच तेजी से जाने की अनुमति देता है। वे निरंतर मंडराने में भी सक्षम हैं, जो पक्षी प्रजातियों में दुर्लभ है। छह, प्रजनन। मधुमक्खी हमिंगबर्ड का प्रेमालाप व्यवहार जटिल होता है। नर मादाओं को आकर्षित करने के लिए यू आकार में उड़ना, गोता लगाना और ज़िगज़ैग पैटर्न सहित कलाबाजी का प्रदर्शन करते हैं। मादा आमतौर पर एक पतली शाखा पर पौधों के रेशों, लाइकन और काई से बना एक छोटा कप के आकार का घोंसला बनाती है। वह छोटे मटर के आकार के अंडे देती है, जिन्हें वह उनके फूटने तक लगभग दो सप्ताह तक सेती है। मधुमक्खी हमिंगबर्ड का छोटा आकार और अनूठी विशेषताएं इसे अध्ययन और अवलोकन के लिए एक आकर्षक प्रजाति बनाती हैं। Like and subscribe my channel.
विश्व का सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग स्ट्रूथियो कैमलिस है। शुतुरमुर्ग के बारे में कुछ जानकारी इस प्रकार है। एक, आकार और वजन। वयस्क नर शुतुरमुर्ग 9 फीट 2.7 मीटर तक की ऊंचाई तक पहुँच सकते हैं और उनका वजन 220 से 350 पाउंड 100 से 160 किलोग्राम के बीच हो सकता है। मादाएँ थोड़ी छोटी होती हैं, उनकी ऊंचाई लगभग 6 से 7 फीट 1.8 से 2.1 मीटर होती है और उनका वजन 140 से 290 पाउंड चौंसठ से 132 किलोग्राम के बीच होता है। दो, निवास स्थान। शुतुरमुर्ग अफ्रीकी सवाना के मूल निवासी हैं और खुले घास के मैदान, वुडलैंड्स और अर्ध रेगिस्तानी क्षेत्रों को पसंद करते हैं। वे आमतौर पर दक्षिण अफ्रीका, नामीबिया, बोत्सवाना और केन्या जैसे देशों में पाए जाते हैं। तीन, शारीरिक विशेषताएं। शुतुरमुर्ग की गर्दन और पैर लंबे होते हैं, सिर छोटा और आंखें बड़ी होती हैं। उनके प्रत्येक पैर में दो उंगलियां होती हैं और उनके शक्तिशाली पैर उन्हें 43 मील प्रति घंटे 70 किलोमीटर प्रति घंटे तक की तेज गति से दौड़ने की अनुमति देते हैं। उनके पंख मुख्यतः काले और सफ़ेद होते हैं। नर के पंख काले होते हैं और मादा के पंख भूरे भूरे रंग के होते हैं। चार, आहार। शुतुरमुर्ग सर्वाहारी होते हैं और बीज, पत्ते, घास, फल और फूल सहित विभिन्न प्रकार के पौधों को खाते हैं। वे कीड़े, छिपकलियों और छोटे कृंतकों का भी सेवन करते हैं। पाँच, व्यवहार। शुतुरमुर्ग सामाजिक पक्षी हैं जो समूहों में रहते हैं जिन्हें झुंड या झुंड कहा जाता है। नर अक्सर मादाओं को आकर्षित करने के लिए क्षेत्र स्थापित करते हैं और विस्तृत प्रेमालाप प्रदर्शन करते हैं। वे अपने शक्तिशाली पैरों से किक मारने की क्षमता के लिए जाने जाते हैं, जिसका उपयोग वे शिकारियों के खिलाफ आत्मरक्षा के लिए करते हैं। छह, प्रजनन। शुतुरमुर्ग की एक अनोखी संभोग प्रणाली होती है जहां एक प्रमुख नर अपने क्षेत्र की कई मादाओं के साथ संभोग करता है। मादा शुतुरमुर्ग अपने बड़े क्रीम रंग के अंडे एक सामुदायिक घोंसले में देती है, जो आमतौर पर समूह में प्रमुख मादा द्वारा बनाया जाता है। फिर अंडों को नर और मादा दोनों द्वारा सेया जाता है, जिसमें प्रमुख नर रात की पाली लेता है। उड़ने में असमर्थ होने के बावजूद शुतुरमुर्ग उल्लेखनीय प्राणी हैं और अपने प्रभावशाली आकार और अनूठी विशेषताओं के लिए जाने जाते हैं। Please like and subscribe.